गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आशा करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। आज की इस ऑनलाइन क्लास में हम लोग देखने वाले हैं Lesson-13 Gopal bhand and Mahagyani, जिसका Part-2 में हम लोगों ने रीडिंग स्किल, अ, इस स्टोरी को काफ़ी अच्छे से समझ लिया है और आज है Part-2 इसका, राइट। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको कॉपी किस तरह से कंप्लीट करनी है, जहाँ पे आपने वर्ड मीनिंग लिखा होगा वहीं पे आपको ये सभी वर्ड मीनिंग को आपको अच्छे से लिखना है और एक एक को काफ़ी अच्छे से आपको याद भी करनी है। जितनी भी वर्ड मीनिंग्स यहाँ पे लिखी हुई हैं इन सभी वर्ड मीनिंग को आपको याद करना है, राइट। तो अब यहाँ पे रीडिंग कंप्रीहेंशन में आपको पीडीएफ के द्वारा आपको ये आंसर, सॉरी, अ, पीडीएफ के माध्यम से आपको ये, ये जो यहाँ पे जो लिखा हुआ है आंसर द क्वेश्चन, ये आपको मिल चुका होगा, राइट। ये सभी A B C D E F, ये छः क्वेश्चन आपको मिल चुका होगा, राइट। तो रीडिंग कंप्रीहेंशन में हम लोग देखने वाले हैं सबसे पहले ट्रू और फॉल्स, यानी कि स्टेटमेंट जो है ये ट्रू है या फॉल्स है, हमें सबसे पहले इसको देखना है, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग इस आज की ऑनलाइन क्लास को। यहाँ पे सबसे पहले क्या लिखा हुआ है कि Gopal Bhand knew many language. क्या Gopal bhand बहुत सारे लैंग्वेज को जानता था? नहीं, Gopal bhand नहीं जानता था, वो Mahagyani जानता था। आगे क्वेश्चन नंबर बी है, स्टेटमेंट 2 है, Mahagyani was a proud man. महाज्ञान, Mahagyani जो व्यक्ति था, क्या वो घमंडी व्यक्ति था? बिल्कुल सही है, वो घमंडी था। मैं, हम लोगों ने पढ़ा भी है कि हाँ वो घमंडी था, राइट। अब आगे देखते हैं, the king had many scholar in his court. यहाँ पे सी में the king had many scholar in his court, यानी कि, अ, राजा के दरबार में बहुत सारे विद्वान थे, बिल्कुल विद्वान तो थे ही वहाँ पे, तो ये भी सही, सही स्टेटमेंट है। The pandit had good knowledge of dance and music, जो पंडित था, एंड राइट, जो ये Mahagyani पंडित था, क्या उसको डांस और म्यूजिक का ज़्यादा नॉलेज था? बिल्कुल गलत बात है, उसको तो लैंग्वेज यानी कि भाषा का ज्ञान था, राइट। अब चलिए ई में, अ, ई में क्या Raja Krishna Chandra ruled over Bengal, uh, over Bengal, यानी कि क्या पूरे, पूरे बंगाल पे उसने राज्य किया था राजा कृष्णचंद्र? नहीं, पूरे बंगाल पे नहीं, बंगाल का एक छोटा सा भाग पे उन्होंने वो किया था। तो ये था आपका पहला का क्या था, फॉल्स, दूसरा, अ, दूसरा ट्रू, ट्रू, फिर फॉल्स, फॉल्स, ये था आपका इसका, राइट। अब पीडीएफ के माध्यम से आपको आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन यहाँ तक कंप्लीट आप, आपने कवर कर लिया होगा, राइट। अब यहाँ पे देखते हैं रिडल्स दिया हुआ है, यानी कि पहेलियाँ दी हुई हैं। इस पहेलियों को, पहेलियों को आपको और हमें मिलके सॉल्व करना है, राइट। तो यहाँ पे देखो दो पहेली दिया हुआ है, राइट। तो यहाँ पे हम लोग इस पहेली को देखेंगे।
तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले रिडल्स में देखते हैं, यानी कि ये हमसे बुक पे, बुक के माध्यम से हमें रिडल्स यहाँ पे करवाया करवाया जा रहा है। जैसे ही वॉज अ रूलर, वो एक शासक था। He ruled over a part of Bengal, उसने बंगाल के एक पार्ट पे शासन किया था। Who was he, वो कौन था? तो हमें इसके बेस पे वो कौन था, वो आदमी कौन था? तो आपको याद आया वो आदमी कौन था जो बंगाल के ऊपर में शासन किया था, है ना? और अलग-अलग 200 सालों तक उसने शासन किया था। तो कौन था? राजा कृष्णचंद्र। क्या होगा? तो इसमें क्या होगा? R A J A Raja, K R I S H N A Krishna Chandra, C H A N D R A. समझ में आ गया? तो इस तरह से आपको लिखना है क्या, राजा कृष्ण चंद्र। ठीक है, ये हो गया। अब दूसरा में क्या लिखा हुआ है? He was, he was a court justice, वह एक कोर्ट जस्टिस था, यानी कि न्यायालय में काम करता था। ठीक है, वो निर्णय लेता था। He had not study book, उसने बुक भी ज़्यादा नहीं पढ़ा हुआ था। But he was wise man, लेकिन वो बुद्धिमान व्यक्ति था। Who was he, तो कौन था वो? सोचो, जो कोर्ट में न्यायालय भी, न्यायालय, न्यायालय का काम भी करता था, उसने कभी किताब भी नहीं पढ़ा था, लेकिन वो बुद्धिमान था, है ना। ले तो वो कौन था? तो आपको याद होगा चैप्टर के नाम पे ही लिखा हुआ है क्या, उसका नाम था Gopal, Gopal Bhand, B H A N D, B H A N D. समझ में आया? B H A N D, है ना। ठीक है, ये था। अब तीसरा में देखते हैं, लिखा हुआ है he spoke all the Indian language fluently, वो जितनी भी भारतीय भाषाएं हैं वो सभी को काफ़ी अच्छे से बोलता था। He had good knowledge, उसके पास बहुत ही अच्छा नॉलेज था फिलोसफी और रिलीजन का, है ना, धर्म का। और कौन था वो, who was he, वो कौन था? तो आपको पता है Mahagyani, पंडित Mahagyani, है ना, यही था ना। तो क्या लिखेंगे? Mahagyani, Mahagyani. आप लोग लिख लोगे क्या Mahagyani? हाँ, चलिए मैं लिख देता हूँ, G A Y, G A Y, एक minute, Y A N I, Mahagyani. ठीक है, Mahagyani, ये हो गया। अब चलिए, अब वोकेबुलरी में हम लोग आते हैं। वोकैब में यहाँ पे fill in the blanks, right. तो ये जो यहाँ पे दिया हुआ है, ये जो वर्ड्स, ये सब वर्ड को हमें क्या करना है, इसमें फिल करना है, राइट। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं, सबसे पहले क्या लिखा हुआ है, Gopal Bhand was a dash in the court of the king Raja Krishna Chandra, है ना। तो Gopal bhand वाज अ, क्या थे, क्या थे Gopal Bhand वाज, क्या थे? एक जस्टिस थे ना जी, निर्णायक करते थे। ये बुक में लिखा हुआ है, है ना, बुक में आप खोजेंगे तो मिल जाएगा, ठीक है। ये हो गया, तो ए में क्या आएगा? ये जस्टिस आएगा, ठीक है। ए में कौन सा आएगा? ये वाला आएगा, जस्टिस, ठीक है। अब चलो बी में, everyone speak one's mother tongue, है ना, सब एक मदर टंग बोलते हैं, वन मदर टंग, राइट। तो यहाँ पे क्या आएगा? Everyone speak one mother tongue, तो कैसे बोलते हैं? वेरी फ्लुएंटली। तो दूसरे में ये बी में क्या आएगा? फ्लुएंटली आएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे वर्ड लिख लेना आपको, ठीक है। अब चलो सी में, doctor S Radhakrishnan was a, यानी कि doctor S Radhakrishnan was a great क्या थे? A great scholar. Doctor S Radhakrishnan, S Radhakrishnan याद है ना, सर्वपल्ली राधाकृष्णन, वही उनके वो क्या है, एक ग्रेट स्कॉलर थे, यानी कि ग्रेट क्या थे? बुद्धिमान व्यक्ति थे, विद्वान थे। तो को क्या आएगा इसमें? स्कॉलर आएगा, S C H O L A R. तो सी में कौन आएगा? स्कॉलर आएगा, ठीक है, याद रखना, बना लेना आप, ठीक है, और वर्ड मीनिंग भी याद रखना, ठीक है। ये तो सी हो गया। अब डी में आते हैं, ठीक है। देखो travellers should be, travellers should be dash about their language while travelling. जो ट्रेवलर्स हैं, right, the travellers should be dash about, the travellers जो होते हैं वो alert, alert, alert about their luggage while travelling. जो जब मान लो कि हम लोग यात्रा करने जाते हैं तो जो भी मेरा लगेज होता है, लगेज मतलब जितना भी सामान, कपड़े लत्ते, खाने पीने के और जो भी हमारा बैग रहता है, तो उसको हम लोग क्या रहते हैं, उसके लिए अलर्ट रहते हैं। क्या रहते हैं? अलर्ट, है ना, राइट, सावधान रहते हैं। तो ट्रेवल में जब भी जाते हैं तो जो लगेज रहता है, जो सामान रहता है, जो ट्रैवलिंग पे रहते हैं, तो उसके लिए हम लोग क्या रहते हैं, अलर्ट रहते हैं, ताकि कोई ले ना ले, ठीक है। अब आगे देखो, the police dash the thief by his cloth, है ना। तो द पुलिस क्या करे, क्या करेगी यहाँ पे, ई में द पुलिस आइडेंटिफाई, क्या, the police identify the thief by his cloth. Police ने आ, कपड़ों के माध्यम से उस चोर को पकड़ा, है ना, आइडेंटिफाई कर लिया, ठीक है। तो ये था बेटा हम लोगों का क्या, A B C D E का ये सब चीज़ें, ठीक है, ये हो गया। अब चलिए अब यहाँ पे चलते हैं, find the words, right, find the words. तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है, क्या क्या लिखा हुआ है, शब्द को खोजना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो हु एम आई, तो मैं यहाँ पे पहले ये बता देता हूँ कि पहले ये पढ़ के कि क्या है ये। My first letter is is in tap and set, my second letter is in read and lead, my third letter is seat, in him, है ना। My fourth letter is both pot and pan, है ना। और हुम, हुम आई, मैं कौन हूँ, है ना, हुम आई, तो यहाँ पे क्या आएगा, ट्रिप। क्या आएगा, पहला लेटर क्या है यहाँ पे देखो, my first letter is in tap and sat में से, तो ये देखो टी होगा, ठीक है, ठीक। और सेकंड क्या बोल रहा था कि सेकंड जो लेटर है मेटा, देखो लेटर पहले जान लेते हैं कि लेटर क्या है। जैसे मैं लिखा कि, अ, हेन, हेन यानी कि मुर्गी, एच ई एन, तो हेन तो ये पूरा वर्ड हो गया मिल करके, नहीं, लेकिन मैं केवल एच बोलूँ कि एच क्या है, तो एच केवल लेटर है, ठीक है, अल्फ़ाबेट का एक लेटर है, ठीक है। तो वही बोल रहा है कि मेरा पहला जो लेटर है ये टैप और सैट में से कोई एक तो है, ठीक है, ठीक, तो उसमें से हमें चूज, तो second letter is, is in read and not in lead, है ना, ये एल ई ए डी और लीड नहीं है, यानी कि ई भी नहीं है, ए भी नहीं है, डी भी नहीं है और एल भी नहीं है, ठीक है। तो इसमें से हमें क्या हो गया, आर मिल गया, है ना, क्या मिल गया, आर मिल गया। अब पहला वाले में से ट्री मिल गया, तो टी आर, टी आर मिल गया। अब बोल रहा है कि third letter is in S I T and in H I M, है ना, थर्ड लेटर जो है एस आई टी, तो, तो देखो, अ, ये आई आई तो आई हो जाएगा, टी आर आई और ये पी, ट्रिप, ठीक है। तो बी पहला में क्या हो जाएगा, T R I P trip, ठीक है। उसी तरह बी में my first letter is hat and hen, my second is I, my third is dog and dean. तो अगला क्या हो जाएगा यहाँ पे, अगला में आपको लिखना है hide, H I D hide, ठीक है, ये हो गया। अब चलिए ई में आते हैं, यहाँ पे सी में लिखा हुआ है कि give rhyming word. Rhyming word मतलब कि जब हम उच्चारण कर रहे होते हैं तो उसी तरह से लास्ट का जो उच्चारण होगा वो उसी तरह से, जैसे, अ, जैसे मैं अगर बोलूँ कि, अ, टॉय, है ना, टॉय बोला तो टॉय, बॉय, स्वाय, है ना, रॉय, ये सब क्या है, वाई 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 करके लास्ट में आ रहे हैं ना, तो इसको रीमिंग वर्ड बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो हीड, है ना, हीड का देखो दिया हुआ है rhyming word, hid, did, kid, lid, है ना, id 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 last last में आ रहा है, इसका मतलब इसको रीमिंग वर्ड बोलते हैं। तो हमें एस्क्रेम का लिखना है, ट्रैप का करना है और एज का। तो चलो एस्क्रेम से मैं यहाँ पे बता रहा हूँ कि एस्क्रेम से क्या-क्या हो सकता है, ठीक है। एस्क्रेम से हम लोग एस्क्रेम तो ड्रीम भी लिख सकते हैं, D R E A M dream, और stream S T R E A M stream, और cream C R E A M cream, ठीक है, ये हो गया। तो देखो रिमिंग वर्ड हो गया, scram, scram, dream, stream, cream, ठीक है। तो ये क्या हो गया, रिमिंग वर्ड हो गया ये, है ना। तो ये इस तरह से ये रिमिंग वर्ड हो गया आपका, ठीक है। तो अब चलिए यहाँ पे ट्रिप, ट्रैप का लिखा, ट्रैप का देख लेते हैं हम लोग। ट्रैप में क्या होता है, तो ट्रैप में हम लोग कर सकते हैं ग्रैप, ठीक है। तो G R A P E grap, ठीक है। और क्या लिख सकते हैं, wrap, W R A P wrap. और क्या लिख सकते हैं, crap, C R A P E crap, ठीक है। तो देखो trap, grap, wrap, srap, crap, है ना। तो रैप, रैप, रैप ऐसे आ रहा है ना लास्ट में, तो इसी को रिमिंग वर्ड। तो इस सबको आपको क्या करना है, लिख लेना है, ठीक है। एज, एज मतलब क्या होता है, किनारा। तो देखो यहाँ पे क्या लिखेंगे, क्या क्या लिखेंगे, मैं वो चीज़ बता दे रहा हूँ यहाँ पे। एज मतलब रिमिंग वर्ड होना चाहिए। तो देखो नॉलेज लिख सकते हैं, के एन ओ, याद रखना मैं स्पेलिंग भी बोलते चलता हूँ, K N O W L E D G E. देखो एज, नॉलेज, है ना, ब्रीजेज, ठीक है, और हेड्स, ठीक है। देखो ब्रीज, नॉलेज, ब्रीज, हेड्स, ठीक है। तो ये सब क्या हो गया, रिमिंग वर्ड हो गया। तो ये सबको आपको लिख लेना है। अगर नहीं लिख पाए होगे तो वीडियो को पॉज कर लेना, फिर लिख लेना, ठीक है। तो अब चलते हैं हम लोग किस पे, ग्रामर के ऊपर में चलते हैं। कहाँ चलते हैं, ग्रामर के यहाँ पे, ठीक है। तो देखो ग्रामर में क्या करना है, बस थोड़ा सा और बचा हुआ है, उसके बाद ये कंप्लीट हो जाएगा, राइट, क्योंकि ज़्यादा तो नहीं है ग्रामर में भी, राइट। तो थोड़ा सा बचा हुआ है, वीडियो को बहुत ध्यान से देखना क्योंकि आप लोग को बना करके भेजना है, राइट। तो यहाँ पे देखो fill in the blanks using L Y, L Y का यूज करना है, right, from the words in the bold. ये जो बोल्ड अक्षर में जो वर्ड लिखा है इसमें एल वाई आपको लगाना है। जैसे यहाँ पे देखो चीयरफुल लिखा हुआ है और इसी में एल वाई लगा के क्या लिख दिया, चीयरफुल्ली। देखो एल वाई लास्ट में लगा दिया। तो आपको क्या लिखना है, जैसे ब्राइट, तो क्या होगा, एल वाई लगा देना है लास्ट में, तो क्या हो जाएगा, B R I G H T, और ये L Y, L Y brightly. इस तरह से एल वाई एल वाई लगा करके ये सब में आपको लिखना है, ठीक है, स्मार्टली। तो ये पूरा वर्ड ये सब आपके कॉपी में लिखे होने चाहिए, ये पूरा यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, ये सब। और ये, ये किस कलर में, ये जो, ये जितना भी बुक का लिखा हुआ है, ये बुक का लिखा हुआ किससे रहना चाहिए, ब्लैक पेन से। और जो आप आंसर लिखेंगे, राइट, जो आप आंसर लिखेंगे, यानी कि यहाँ पे जैसे आप लिख रहे थे brightly, B R I G H T L Y, तो ये जो लिखेंगे ये ब्लू पेन से लिखेंगे आप, ठीक है। अब चलिए यहाँ पे बी में आते हैं। बी में क्या करना है, बी में देखो लिखा हुआ है मिस्टर रॉय, क्या लिखा हुआ है? Mister Roy is a teacher of English. Mister Roy एक इंग्लिश की टीचर है। She had made some notes about her student, वो स्टूडेंट के लिए नोट्स बनाई है, है ना। They are given below, जो कि नीचे दिया हुआ है। ये देखो स्टूडेंट के लिए नोट्स बना हुआ है, राइट। तो देखो अब क्या होता है, यहाँ पे नीचे में दिया हुआ है। तो यहाँ पे देखो आप, एक अंग्रेजी की जो शिक्षिका है वो अपने छात्रों के बारे में कुछ लेख तैयार किया है, वो नीचे दिया हुआ है। जैसे सीमा, है ना, राइट परफेक्ट, ठीक है, सीमा राइट परफेक्ट यानी कि सीमा अच्छा लिखती है, ठीक है। और इस तरह से नोट है उनका, अ, Sita speak fluent, Ashu, Ashu read nice, ठीक है, कुछ इस तरह से है। अब, अ, सेवय स्पेल करेक्ट, है ना, Rita write careful, Salma listen attentive, ठीक है, सलमा लिसन अटेंटिव। तो देखो हम लोग को क्या करना है कि इस पे काफ़ी अच्छे से हम लोग को बनाना है, सजा के बनाना है। जैसे एक यहाँ पे बना के बताया हुआ है कि हमें किस तरह से यूज करना है। जैसे Seema writes perfectly, L Y लगा देना है, ठीक है। अब अगला कैसे बनेगा, इसको एक को तो बना के वो बताया है, लेकिन बाकी ये सीता से लेकर के सलमा तक हम लोग को बनाना है। तो कैसे लिखेंगे, Sita speaks, Sita speaks fluently, है ना, अ, या फिर फ्लुएंटली, टी के बाद एल वाई लगा देना है फ्लुएंटली, क्योंकि अभी अभी ऊपर में हमने एल वाई वो किया है, ठीक है। तो बस करना कुछ नहीं है, इसमें एस लगा करके ये सब में आंसू रीड्स, सेवे स्पेल्स और ए लास्ट में L Y L Y L Y, इस तरह से सेंटेंस बना देना है। समझ में आया? जैसे Rita writes, W R I T T E S, है ना, W R I T S, है ना, टी ई एस, और केयरफुल लिखा हुआ है तो F U L Y, double L Y हो जाएगा, है ना। यानी कि इसके लास्ट में बस देखो ये एल वाई बस जोड़ा है ना यहाँ पे, वही चीज़ बस हमें ऐड करना है। जैसे सलमा, लिसेंस, है ना, क्या Salma listens attentive, V E L Y, attentively, इस तरह से पूरा सेंटेंस इस तरह से बनाना है, ठीक है। तो बेटा ये था हम लोग का लास्ट पार्ट, क्योंकि राइटिंग स्किल हम लोग बहुत, अ, देखेंगे अगले पार्ट में, लेकिन अभी आप मुझे यहीं तक कंप्लीट करके, कॉपी में कंप्लीट करके आप मुझे भेजेंगे, राइट। तो आशा करता हूँ कि जितना भी आज हमने डिस्कस किया इसके एक्सरसाइज पोर्शन को काफ़ी अच्छे से आपको समझ में आया होगा, राइट। तो एक नए नए ऊर्जा के साथ, एक नए एनर्जी के साथ में मिलेंगे अगले नेक्स्ट क्लास में, एक नए लेसन के साथ में, पपी एंड आई के साथ में, राइट। तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। आपका होमवर्क यही रहेगा कि आपको ये कॉपी कंप्लीट करके जल्द से जल्द आपको सबमिट करना है, भेजना है, ताकि मैं चेक करके आपको रिमार्क दे पाऊँ और आपका मार्क्स भी मैं चढ़ा पाऊँ, राइट। तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।